जया एकादशी व्रत कथा गांडी धारी अर्जुन ने कहा हे भगवन अब आप कृपा कर मुझे माग मास के शुकल पक्ष की एकादशी के संबन्द में भी विस्तार पुर्वक बताएं शुकल पक्ष की एकादशी में किस देवता का पूजन करना चाहिए उसके करने से किस फल की प्राप्ति होती है भगवान श्री कृष्ण ने कहा हे अर्जुन माग माह के शुकल पक्ष की एकादशी को जया एकादशी कहते हैं इस एकादशी की उप्वास से मनुष्य भूत, प्रेत, पिशाच, आदि की योनि से छुट जाता है अतैं इस एकादशी की उप्वास को विधी अनुसान करना चाहिए अब मैं तुम्हें जया एकादशी व्रत की कथा सुनाता हूं ध्यान पुर्वक सुनो एक बार देवताओं की राजा इंद्र नंदनवन में रमन कर रहे थे चारों तरफ किसी उस्तव कासा माहोल था गंधर्व गा रहे थे, गंधर्व कन्याई नित्य कर रही थी वहीं पुश्पती नामक गंधर्व कन्या ने माल्यवान नामक गंधर्व को देखा और उस पर आसक्त हो गई और अपने हाव भाव से उसे रिजाने लगी माल्यवान भी उसका अंधर उकन्या पर आसक्त होकर अपने गाहन का सुर्टान भूल गया इससे संगीत की लाई तूट गई और संगीत का सारा आनंद फिगड़ गया सभा में उपस्तित देवगणों को ये बहुत पुरा लगा यह देखकर देवंद्र भी रुष्ट हो गई संगीत एक पवित्र साधना है इस साधना को भ्रष्ट करना पाप है अचै क्रोध वर्ष इंद्र ने पुश्वती और माल्यवान को शाप दे दिया संगीत की साधना को अपवित्र करने वाले माल्यवान और पुश्वती तुमने देवी सरस्वती का घोर अपमान किया है अते तुम्हें मत्यू लोक में जाना होगा गुरुजनों की सभा में असैयम और लज्जा जनक प्रदेशन करड़के तुमने गुरुजनों का भी अपमान किया है इसलिए इंद्र लोक में तुम्हारा रहना वर्जित है अब तुम अधाम पिशाथ ऐसैयमी कासा जीवन विर्दीत करोगे देविंद्र का शाप सुनकर वे अत्यन दुखी हुए और हिमाले परवत पर पिशाथ योने में दुख पूर्वक जीवन यापन करने लगे उन्हें गंद, स्पर्ष, रस, आधिका तनिक भी बोद नहीं था वहीं उन्हें ऐसैने दुख सैने पड़ रहे थे रात दिन में उन्हें एक शन के लिए भी नीन नहीं आती थी उस स्थान का भातावरण अत्यंत शीतल था जिसके कारण उनके रोएं खड़े हो जाते थे हाथ पर सुन पढ़ जाते थे दाथ बजने लगते थे एक दिन उस पिशाच ने अपनी स्त्री से कहा नहीं मालुम हमने पिशले जन में कौन से पाप की थे जिसके कारण हमें इतनी दुख ताई ये पिशाच योनी प्राप्त हुई है पिशाच योनी से नरक के दुख सैना भी कहीं जादा उत्तम है इस प्रकार के अनेक विचारों को कहते हुए अपने दिन व्यतीत करने लगे भगवान की कृपा से एक बाद माग के सुख प्रक्षपी एक आदसी के दिन दोनों ने कुछ पोजन नहीं किया और नहीं कोई पाप कर्म किया उस दिन मात्र फल फूल खाकर ही दिन व्यतीत किया महाम दुख के साथ पीपल की व्रख्ष के नीचे विश्राम करने लगे उस दिन सूर्य भगवान अस्ताजल को जा रहे थे वह रात दोनों ने एक दूसरे से सट कर बड़ी कठिंता से काटे दूसरे दिन प्राथकाल होते ही प्रभू की कृपा से उनकी पिशाच योनिस से मुक्ति हो गई और पुने अपनी अत्यन सुन्दर अपसरा और गंधर्व की देह धारन करके तिथा सुन्दर वस्त्रों और आभूशनों से अलंग्पित होकर दोनों स्वर्ग लोग चले गए उस समय आकाश में देवगंड तिथा गंधर्व इनकी स्तुति करने लगे नाग लोग में जाकर इन दोनों ने देविंद्र को दड़वत किया देविंद्र को भी उन्हें उनके रूप में देखकर महान विश्मय हुआ और उन्होंने पूछा तुम्हें पिशाज योनी से किस प्रकार मुक्ति मिली इसका पूरा व्रत्नांत मुझे बताओ देविंद्र की बात सुनकर माल्यवान ने कहा हे देवों के राजा इंद्र श्री हरी की कृपा तथा जया एकादसी के व्रत के पुन्ने से हमें पिशाज योनी से मुक्ति मिली है इंद्र ने कहा हे माल्यवान एकादसी व्रत करने से तथा भगवान श्री हरी की कृपा से तुम लोग पिशास योनी को छोड़ कर पवित्र हो गए हो इसलिए हम लोगों के लिए वंदनी हो गए हो क्योंकि श्रेव तथा विश्नुभक्त हम देवताओं के लिए भी वंदना करने योगी हैं अतया आप दोनों धन्य है अब आप प्रसनता पुर्वक्त देवलोग में निवास कर सकते हैं हे अरजुन इस प्रकार जया एकादसी की उपवास से कुयोनी से सहजी मुक्ति मिल जाती है जो मनुष्य इस एकादसी कवरत कर लेता है उसके मानों सभी तप यग्यदान कर लिये हैं जो मनुष्य शद्धा पुर्वक्त जया एकादसी कवरत करती हैं वे अवश्य ही सहस्त्र वर्ष तक स्वर्प में वास करती हैं कथा का साथ संगीत देवी सरस्वती का एक आलोकिक वर्दान है यह एक साधना है एक विद्या है इसमें पवित्रता अवशक है फिर जिस सभा में अपने से बड़े गुरुजन आदी उपस्तित हो वहाँ प्राणी को सैयंप और मर्यादा को बनाए रखना चाहिए ताकि गुरुजनों का अपमान न हो उनका सम्मान बना रहे गुरुजनों का अपमान करने वाला मनुष्य घोर नरक का भागी होता है जै श्री हरी